नमस्कार, आज का टॉपिक है the best natural treatment for cold and cough. सर्दियों में अक्सर हमें सर्दी खांसी हो जाती है, बॉडी में कफ बढ़ने लगता है, नाक बहने लग जाती है या फिर रोज़ सुबह सुबह नोज़ ब्लॉक होने की परेशानी हो जाती है। वैसे तो एक वीडियो में मैंने बताया है कि what are the five best foods to keep you warm during the winters. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप देख सकते हैं। उस वीडियो में मैंने जो शरीर को गर्म रखने के के लिए पांच फूड आइटम्स बताए थे वो थे काली मिर्च, शहद, सफ़ेद तिल, नीम और कुल्थी का दाल। आज बात करेंगे सिर्फ काली मिर्च के बारे में। काली मिर्च एक बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट होता है और इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है। काली मिर्च ब्रेन के हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है और ये डिजनरेटिव ब्रेन डिजीज़ के सिम्टम को भी कम करता है। काली मिर्च से ब्लड शुगर कंट्रोल भी अच्छा रहता है। इतना ही नहीं, अगर आप काली मिर्च रेगुलर बेसिस पे कंज्यूम करेंगे तो इससे आपके कोलेस्ट्रॉल का लेवल भी ठीक रहता है। काली मिर्च में एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज़ भी हैं। काली मिर्च आपकी बॉडी के न्यूट्रिशन एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी को भी बढ़ाता है। गट हेल्थ को अच्छा रखने के साथ साथ काली मिर्च एक अच्छा पेन रिलीवर भी होता है। एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी की वजह से काली मिर्च आपको इन्फेक्शन से दूर रखने में मदद करता है और कोल्ड की वजह से आपको जो हो रहे सिम्टम्स होते हैं उसमें कंफर्ट देता है। काली मिर्च में विटामिन सी पर्याप्त मात्रा में है, जिसकी वजह से आपको नेचुरल इम्यूनिटी बूस्ट मिलता है और इसी वजह से ये एक एक्सेलेंट एंटीबायोटिक है। काली मिर्च चेस्ट कंजेशन में भी बहुत अच्छा काम करता है और एस्थमेटिक पेशेंट्स को भी काफ़ी रिलीफ देता है। अब बात करते हैं कि काली मिर्च को लेना कैसे है। आ, ऐसा पाया गया है कि काली मिर्च शहद के साथ बेस्ट काम करता है, इसलिए डेली कंजम्पशन के लिए आप रात को सात से दस काली मिर्च को के दानों को कूट कूट लीजिए और एक से दो चम्मच शहद में इसको मिक्स करके रात भर छोड़ दीजिए। सुबह उठ के खाली पेट में इसको चबा चबा के खा लीजिए। अगर आपका सोर थ्रोट है या रनिंग नोज़ है या खांसी है या आपको ठंड ज़्यादा लगती है तो इसे आप सुबह और शाम दो टाइम खाएंगे तो बहुत जल्दी रिकवर कर जाएंगे। पर अगर आपको कोई प्रॉब्लम एज सच नहीं है तो दिन में एक बार अगर आप काली मिर्च शहद के साथ लेते हैं तो ये प्रिवेंटिव मेडिसिन की तरह काम करेगा और आपको सर्दी, खांसी, सोर थ्रोट, रनिंग नोज़ और फ्लू से बचाएगा। सर्दियों में हमारी इम्यूनिटी कम हो जाती है, जिसकी देखभाल रोज़ सुबह शहद में काली मिर्च खाने से अपने आप हो जाती है।
तो उम्मीद है आज की बात आपको समझ में आई और आप पूरे ठंड के सीज़न में काली मिर्च को ट्राई करेंगे। अगर ट्राई करेंगे तो कृपया कमेंट बॉक्स को यूज़ करके अपना एक्सपीरियंस शेयर करिएगा। मैं रोज़ 10 काली मिर्च शहद के साथ लेता हूँ और मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही वार्म और बहुत ही कंफर्टेबल है। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, एंजॉय लाइफ। नमस्कार।